Hi everyone, welcome to study journey. Friends, जो भी लोग नेट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे थे, आप सभी लोगों को पता है कि जैसा कि आप लोगों का जो टीचिंग एग्जाम्स होते हैं उसके अंदर आपकी जो एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है वो आपका Htet होता है, सेंट्रल लेवल पर आपका सी टेट होता है। अगर उसी प्रकार से आप लोग अगर असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो आपको नेट का एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ता है। तो उसके लिए आपकी गुड न्यूज़ आ चुकी है कि आपके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। और अगर आप लोग पहले से नेट एस्पिरेंट्स हैं, आपको पता है कि जो अब की बार जो नेट का एग्जाम है वो कितना आप लोगों का इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जो आपके पीएचडी के अंदर जो आपके एडमिशन होते हैं वो भी आप लोगों के अब नेट के बेस पर ही होने वाले हैं। तो उसमें बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, आपकी फीस वगैरह की, तो क्या है क्या नहीं है। बाकी एक बड़ा चेंज भी इस टाइम देखने को मिला है 2018 के बाद से, तो वो क्या चेंज है वो भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी। अगर आप लोग ये सभी बातें जानना चाहते हैं तो वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा, अदरवाइज यहीं से स्किप कर सकते हैं। तो जो आपके ऑनलाइन फॉर्म के जो स्टार्ट है भाई ट्वेंटी अप्रैल से आपके फॉर्म जो स्टार्ट हो चुके हैं, यानी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं कभी भी 10 मई से पहले पहले कर दीजिएगा, लास्ट डेट का वेट मत कीजिएगा, उससे पहले ही आप लोग कर दीजिएगा। आपकी जो फीस रहने वाली है वो अनरिजर्व कैटेगरी की जनरल की आपकी ग्यारह सौ पचास रुपीज रहने वाली है, जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की छह सौ रुपये आपकी फीस रहने वाली है। जिस प्रकार से आप जो Htet वगैरह के फॉर्म फिल करते हैं तो उसके अंदर भी अच्छी खासी फीस होती है, तो यहाँ पर भी ऐसा ही है। एससी की जो फीस है वो आपकी तीन सौ पच्चीस रुपये रहने वाली है। उसके बाद आपका जो एग्जाम डेट है वो भी आप लोगों की अनाउंस हो गई है। और जो मैं आप लोगों को चेंज बता रही हूँ कि भाई अब की बार जो आपका पेपर है वो आपका ऑफलाइन पेपर होने वाला है, ओ एम आर बेस आप लोगों का एग्जाम है वो रहने वाला है। तो उसके अंदर आप लोगों को जो एग्जाम है वो आपकी एग्जाम डेट भी अनाउंस हो गई है कि आपका 16 जून को एग्जाम है। तो अब आप लोगों के पास एक महीने सॉरी दो महीने से भी कम का टाइम बचा है। आप लोग पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग अपने रिवीजन मोड में आ जाइएगा, अपने मॉक वगैरह प्रैक्टिस कीजिएगा आप लोगों को अगर ये एग्जाम निकालना है तो। उसके बाद इसके अंदर और भाई क्या है, आपका जो एग्जाम है वो आपका ऑफलाइन पेपर रहेगा, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। साथ में भाई ये पूरी जो पीडीएफ है अगर आप लोग इसको अवेल करना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम पर ज्वाइन हो सकते हैं, वहां पर मैं इसको सेंड कर दूंगी। आपका जो पेपर रहेगा वो अब की बार आपका जो रिजल्ट आएगा वो तीन कैटेगरीज में आने वाला है। एक कैटेगरी आपकी जेआरएफ के लिए आएगी, एक कैटेगरी आप लोगों की उसके पीएचडी वालों के लिए आएगी और एक कैटेगरी आपकी ओनली पीएचडी के लिए आएगी और एक आपके असिस्टेंट प्रोफेसर यानी नेट के लिए आएगी। तो आप लोगों को तीन कैटेगरीज में जो रिजल्ट है वो मिलेगा। पीएचडी में एडमिशन होगा वो भी नेट बेस पे ही रहेगा। आपका जो एग्जाम पैटर्न है 150 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का रहता है, नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर नहीं है। और जो आपका कॉमन पेपर है वो आपका हंड्रेड मार्क्स का फिफ्टी क्वेश्चन उसमें आपसे पूछे जाते हैं, जिसके अंदर आपका टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च से रिलेटेड, हायर एजुकेशन से रिलेटेड, आपके मैथमेटिकल रीजनिंग से रिलेटेड, आप जनरल अवेयरनेस, एनवायरनमेंट, इन सभी चीज़ों से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साथ में जो आपका मेन डोमिनेटिंग जो सब्जेक्ट रहता है वहाँ से आपके हंड्रेड क्वेश्चन टू हंड्रेड मार्क्स के पूछे जाते हैं, जो भी आपका सब्जेक्ट कंसर्न होता है। दोनों को मिला करके आप लोगों की मेरिट बनती है। तो भाई यही चेंज है कि अब की बार जो आपका रहने वाला है पेपर वो आपका ऑफलाइन मोड में रहेगा। और अभी तक अगर आप लोग सीरियस नहीं हुए हैं तो सीरियस हो जाइएगा अगर आपको नेट का पेपर क्लियर करना है। तो इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी। बाकी किसी आप टीचिंग से रिलेटेड और अपडेट के लिए मेरे चैनल के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। Thanks for watching this video.